क्या ये कूड़े कचरे का ढेर है जहाँ प्लांट्स इतने अच्छे से ग्रो कर रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. देखिए बोरियाँ भर भर के खाद मिली है मुझे, वो भी बिल्कुल फ्री में। ये मधुमालती की जड़ें हैं जहाँ प्लांट भी ग्रो हो रहा है, मिट्टी नहीं है फिर भी प्लांट ग्रो हो रहा है। एक दो बोरियाँ पलटी हैं मैंने, उसमें ये खाद बनकर तैयार हुई थी, तो मैंने इस बोरी में नीचे कुछ अध कचरा सा वेस्ट भर दिया है और ये खाद डाल दी है और प्लांट भी लगा दिया है। दूसरी बोरी भी हम तैयार कर रहे हैं। ये हैंड बैग में देखिए सिर्फ किचन वेस्ट जो होता है, सब्जियों के या फलों के छिलके, अंडे के छिलके, चाय की पत्ती, जो कुछ भी निकलता जाता था मैं सिर्फ हैंड बैग में भर देती थी, जिसके लिए मैंने पुराना हैंड बैग यूज़ किया हुआ था। उसके अलावा ड्राई लीव्स जो आपके गार्डन से निकलती है, कुछ पुराने पौधे जो ख़राब हो जाते हैं या सूख जाते हैं, प्रूनिंग करने के बाद जो फूल आप निकालते हैं वो सब हम इसी में डालते रहते थे। इसके अलावा मैंने कोई केयर नहीं की और ये कब बनकर रेडी हो गई पता नहीं चला। जब मैंने इनको बोरियों से पलटा है तो थोड़ी सी धूप दिखाना चाह रही थी कि इसको पलट के धूप दिखा दें, तो मैंने देखा कि इसमें कुछ केचुए भी हैं, अर्थवर्म। साथ में ये जो दफ्ती पुराने पेपर्स, रद्दी वगैरह, प्लास्टिक तो ये हट गई और कागज़ गल गया। टेरिस को जब भी हमने झाड़ा तो जो उसमें रेत निकलती है, थोड़ी-थोड़ी मिट्टी भी गमलों के पीछे से आ जाती है, वो डाल देते थे। एक लेयर उन सब की लगा देते थे, कचरे की, किचन वेस्ट और झाड़ी वगैरह। उसके बाद थोड़ी सी मिट्टी डाल देते थे। बस इतना ही किया है मैंने और फिर भर के रख दिया। और ये टॉप फ्लोर पर रखी हुई थी, इसी तरह बोरियों में भरी हुई। ना कोई मैंने इसमें होल बनाया था, ना लिक्विड compost इकट्ठा किया था, ना कोई डिकम्पोज़र डाला था। और इसके बावजूद भी ये सिर्फ रेनी सीज़न में जो बारिश का पानी इस पर पड़ता रहा, जल्दी से ये गल कर तैयार हो गए। हाँ, मैंने कभी मॉइस्चर भी नहीं इसमें मेंटेन किया। और ये ऊपर नेग्लेक्टेड पड़ी हुई थी, इस वजह से मुझे टाइम का भी नहीं पता चला कि ये कब इतना अच्छी खाद बनकर तैयार हो चुकी है। और इसको आप वेल ड्रेन सॉइल भी कह सकते हैं, क्योंकि इसमें रेत वगैरह जो झाड़ के मिलाते रहे हैं वो भी मिक्स है। तो अभी जब भी आपको पॉट भरना हो तो थोड़ी सी मिट्टी इसमें और मिलाकर और इसको यूज़ कर सकते हैं आप, और ऊपर से प्लांट लगा सकते हैं। बहुत अच्छी तरीके से इस मिट्टी में पौधे ग्रो करते हैं।
अब यहाँ एक और हैंड बैग देख सकते हैं जिसमें मैंने सिर्फ कचरा ही भरा हुआ था। और ये जो एलोवेरा के प्लांट्स आप देख रहे हैं ये तो मैंने इसमें फेंक दिए थे, लगाए भी नहीं थे और ये अपने आप ही जम गए हैं। मैं इसकी कोई केयर नहीं करती हूँ। ये सदाबहार के प्लांट हैं, इतनी अच्छी फ्लावरिंग करता है। ये मैंने ऊपर बांध दिया, अभी फैला हुआ था। साथ में ये देखिए compost पर लगा हुआ ही प्लूमेरिया है, शकरकंद की बेल है, मेहंदी के प्लांट हैं और गौरी चौरी की कटिंग मैंने इसी में ग्रो की हुई थी। तो आप सब देख सकते हैं कि ये सब कुछ वेस्ट पर ग्रो हो रहा है। इसी तरह की खाद जो अक्सर मैं घर में बना लेती हूँ। और फ्रेंड माफ़ी चाहूँगी मैं, दो दिन से मुझे फ़ीवर हुआ था, इस वजह से मैं कोई भी वीडियो आपके साथ नहीं शेयर कर पाई। और मैं तलाश कर रही थी मिट्टी की कि कहाँ से मैं प्लांटर्स को भरूँ, मिट्टी कहाँ से अरेंज करूँ कि मुझे ये खाद दिख गई जो इतनी हेल्दी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।